तो sir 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 जल्दी जल्दी बताइए कौन सा टाइप लेने वाले हैं और कितना मज़ा आने वाला है इस लेक्चर में। तो चलिए देखते हैं। Express as a single log, ये इवेल्युएट के जैसे ही होता है, बराबर, लगभग, मतलब इवेल्युएट बोलो या फिर फाइंड द वैल्यू ऑफ बोलो, express as a single log बोलो, वही करना है, बराबर। बस express as a single log का मतलब क्या होगा, आपको क्वेश्चन में मल्टीपल लॉग्स दिए रहेंगे, जैसे कि एक दो तीन लॉग्स दिए, तो इसको पूरा करके एक ही लॉग में कवर करना है, एक ही लॉग का टर्म आना चाहिए। Express as a single log हो गया, बराबर। ज़्यादा कुछ है क्या इसमें दिमाग वाला? तो चलिए अपने पास जो फॉर्मूले वही यूज़ करेंगे और फटाफट इसको कंप्लीट करेंगे। तो सबसे पहला ले रहा हूँ मैं, क्या क्या प्रॉब्लम है, log five, log of five plus log of three minus log of two. Sir हमको इतना पता चल गया अभी तक कि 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 ये बीच में दो लॉग के प्लस होता है तो हमको एक फॉर्मूला याद आता है। कौन सा फॉर्मूला तेरे को याद आता है रे? ये देखो सर, सही है या नहीं हमको बता देना, ठीक है। हमको ये वाला फॉर्मूला याद आता है sir, log of a plus log of b is equal to log of a into b. ये वाला फॉर्मूला हमको याद आ रहा है। तो तेरे को सही फॉर्मूला याद आ रहा है भाई। तो क्या करना है तेरे को, दो दो लॉग्स के बीच में अगर प्लस है तो उनको एक साथ जोड़ने के बाद मल्टीप्लाई होता है, मतलब फाइव इंटू थ्री हो जाएगा। जैसे ए इंटू बी हो गया वैसे फाइव इंटू थ्री हो जाएगा, ये फॉर्मूला है। तो is equal to log of five into three, ये आगे का log log two as it is रखते हैं। तो फाइव इंटू थ्री तो हमको आता है सर, इतना भी मत समझो, वो पंद्रह होता है। तो log fifteen minus log two हो गया। अब इसके बाद बीच में माइनस है, तो जैसे ही माइनस आता है ना तो हमको एक फॉर्मूला एक और याद आता है सर। कौन सा याद आ रहा है अब तेरे को फॉर्मूला? बता रहे हैं सर, बता रहे हैं, हम आपको बताते हैं। तो हमको ये वाला फॉर्मूला याद आता है, log of a minus log of b is equal to log of a upon b। अच्छा, तू तो बड़ा होशियार बन गया रे भाई, तेरे को सब कुछ याद आ रहा है अभी, बराबर। तेरे को तो सारे फॉर्मूले याद आ रहे हैं। तो चलो शुरू करते हैं। Is equal to a upon b मतलब पंद्रह बाई टू हो जाएगा। So final answer is, final answer is log of fifteen upon two. इसको सेवन पॉइंट फाइव करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। Fifteen by two seven point five मैं जानता हूँ, लेकिन मत करो, this is the final answer, clear. तो इसको मैं फाइनल आंसर कहूँगा। हो गया, इतना ही है। मतलब करना क्या होता है, log of a plus b, log of a minus b, a log x, x log x raise to a, ऐसे कुछ भी फॉर्मूला वहाँ पर हो सकता है, log a to the base a, ऐसा कुछ भी हो सकता है। तो वो बस चेक करने वाले हैं कि भाई तेरे को लॉग के ये छोटे छोटे फॉर्मूले पता है कि नहीं, बस इतना ही चेक होगा, बराबर। तो इसमें हमको उनको बता देना है कि भाई हाँ हमको पता है सब, लॉग के फॉर्मूले तुमको पता है कि नहीं, इतना चेक कर रहे हैं, बराबर। तो चलो सेकंड, सेकंड पहले क्वेश्चन लिख के लेना है। One by two log nine, one by two log of nine plus one by three log of twenty seven. Clear? Sir ने बोला है एक फॉर्मूला यहाँ पर याद आना चाहिए आपको, कौन सा? लॉग के सामने जब कभी लॉग के सामने कोएफिशिएंट हो तो वो ऊपर जा सकता है। किसके ऊपर? ये नाइन के ऊपर वन बाई टू जा सकता है। कैसे, कौन सा फॉर्मूला सर? ये वाला, a of log x is equal to log x raise to a. ये वाला फॉर्मूला हमको तो पता है सर ऑलरेडी, ये वाला फॉर्मूला हमको तो ऑलरेडी पता है, बराबर। हाँ चलो इसको यूज करते हैं फिर दोनों जगह पे। तो कैसे बनेगा? Log of nine raise to one by two, one by two nine के ऊपर गया, plus log of twenty seven raise to one by three, twenty seven. इस फॉर्मूला का मैंने यूज़ किया। Log x raise to a को ऐसे लिख सकता हूँ और इसको भी मैं ऐसे लिख सकता हूँ। क्लियर? हाँ सर, क्लियर कट। अब हमको एक चीज़ पता है sir, nine raise to one by two क्या होता है? Nine raise to one by two तो जिंदगी में कभी देखा नहीं, मतलब ये क्या है sir, nine raise to one by two, कोई भी raise to one by two हो। चलो for example x raise to one by two हो, मैं आपको एग्जाम्पल के तहत दिखाता हूँ। अगर x raise to one by two हो तो मैं उसको रूट एक्स लिख सकता हूँ, उसका मतलब रूट एक्स होता है। एंड एक्स रेस टू अगर वन बाय थ्री हो तो उसका मतलब होता है cube root of x. Clear? हाँ सर, क्लियर हो गया। ये बहुत बेसिक है, स्कूल लेवल का है, इसमें कुछ ज़्यादा ये नहीं है। Raise to one by two मतलब रूट, स्क्वायर रूट होता है, मतलब इस रूट के अंदर कुछ नहीं, मतलब यहाँ पर टू होता है, ध्यान में रखो, यहाँ पर कुछ नहीं मतलब टू होता है, बराबर, लेकिन वो हम लिखते नहीं, लेकिन क्यूब रूट में थ्री लिखते हैं, बराबर। वैसे ही वन अपॉन कुछ भी हो वो उतना रूट होता है, मतलब for example x raise to one upon n मतलब ये nth root होता है। क्लियर? हाँ सर क्लियर।
ओके, तो हमको क्या करना है, इसको फिर मैं ऐसे लिख सकता हूँ, nine raise to one by two को मैं स्क्वायर रूट ऑफ नाइन लिख सकता हूँ, और इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, log of cube root of twenty seven लिख सकता हूँ। क्लियर? हाँ सर एकदम क्लियर हो गया। अब अब इसको आगे बढ़ाते हैं, तो इक्वल टू, इक्वल टू कैसे बनेगा, नौ का रूट सबको पता होता है यार, थ्री। यहाँ से डायरेक्ट ये भी लिखा तो चलेगा, nine raise to one by two three, अगर ये स्टेप नहीं लिखा तो भी चलेगा, लेकिन डिटेल में पता होना ज़रूरी है, इसलिए मैं स्टेप बढ़ा के लिखता हूँ। ये कैसे आया, वो कैसे आया। और ट्वेंटी सेवन का क्यूब रूट थ्री होता है, थ्री का square nine, three into three into three, तीन का क्यूब ट्वेंटी सेवन, मतलब ट्वेंटी सेवन का क्यूब रूट थ्री, है ना, ठीक है। तो ये भी थ्री आ गया, ये भी थ्री आ गया, log three plus log three कितना है भाई, अरे ये तो मजा आ गया, टू लॉग थ्री, बराबर। एक्स प्लस एक्स कितना होता है, एक्स प्लस एक्स कितना होता है भाई, यहाँ पर ध्यान दो, एक्स प्लस एक्स कितना होता है, X plus x two x, किन्हीं भी दो सिमिलर टर्म्स का एडिशन, बराबर। X plus mango plus mango दो मैंगो, आदमी प्लस आदमी दो आदमी, वैसे log three plus log three दो लॉग थ्री। <laughs> इसको ये फॉर्मूला यूज करके भी कर सकते हो ये वाला, लेकिन वही आने वाला है, बराबर। चलो अब ये वाला यूज करते हैं, log a plus log b is equal to log a b, और मज़ा आएगा, बराबर। लॉग ए बी मतलब log of three into three, और ये फाइनली क्या आ गया मेरा, log of nine. Clear, this is the final answer. चलो फटाफट नेक्स्ट वाला करते हैं। <clears throat> पहले लिख के लेता हूँ, two log ten four minus one by two log of sixteen to the base ten plus log of, कुछ नहीं है, लॉग भी कुछ नहीं है, सिर्फ वन है, ठीक है। फटाफट करेंगे इसको, बराबर। सबसे पहले ये वाला फॉर्मूला ऊपर लेके जाओ, two of log four raise to two to the base ten minus log of sixteen raise to one by two to the base ten plus one, है ना। पहले ये दो टर्म्स का कर लेते हैं, यहाँ पर ये वाला नहीं आएगा अब, राइट, क्योंकि ऑलरेडी हमने लिख लिया। ओके, फोर का स्क्वायर सोलह माइनस सोलह का हमने जाना था रे, रेस टू हाफ मतलब रूट होता है, स्क्वायर रूट, सोलह का स्क्वायर रूट फोर, बेस दोनों का टेन है। कौन सा formula? Log a minus log b कहाँ गया? ये वाला, ए अपॉन बी होगा, सोलह बाई फोर हो जाएगा। Log a upon b plus one, सोलह बाई फोर कितना होता है? फोर ही होता है। Plus express as a single log, ये वन भी मुझे लॉग के टर्म में अगर होता, ये वन अगर लॉग, लॉग ऑफ समथिंग होता तो मैं लॉग ए प्लस बी इसको भी कर सकता था। तो वन को लॉग ऑफ क्या लिख सकते हैं हम? हमको पता है ना, क्या पता है सर? आपको तो बहुत कुछ पता रहता है। ये देख, log of a to the base a is equal to one रहता है, ये तो फॉर्मूला है सर। हाँ वही मैं बात कर रहा हूँ, ये तो फॉर्मूला है। वन को मैं ऐसे लिख सकता हूँ ना, तो बेस इज इम्पोर्टेंट। यहाँ पर बेस कितना है? टेन, तो वन को मुझे यहाँ पर टेन चाहिए तो मैं यहाँ पर भी टेन लिखता हूँ, टेन टू दी टेन। ये और ये सेम होगा तो वन होता है, मतलब वन को मैं ऐसे लिख सकता हूँ। तो ए की जगह पे मैंने टेन लिया क्योंकि इसको टेन है तो इसका, क्योंकि कोई ये फॉर्मूला यूज करने के लिए बेस सेम होना चाहिए, बराबर। बेस अलग अलग नहीं चलेगा, सेम बेस होना चाहिए लॉग का, बराबर। दस हो दस चलेगा, ग्यारह, लॉग का बेस कुछ भी हो सकता है, बराबर। ठीक है सर, लॉग का बेस डेसिमल में कुछ भी हो सकता है। अब फॉर्मूला यूज करो, कौन सा? ये वाला, log a plus log b वाला ना, log a b, log of four into ten to the base, to the base ten. So final answer is, final answer is log of forty to the base ten. This is my final answer, क्योंकि फोर इंटू टेन फोर्टी हो जाएगा। क्लियर? ये बहुत ही ज़्यादा आसान है, इसमें कुछ है ही नहीं, बराबर। इवेल्युएट के इवेल्युएट बोले तो यही करो, बराबर। लॉग ऑफ फोर्टी के आगे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, बराबर। मतलब हमने log of a minus b, log of a plus b, a log x, उसके बाद log a to the base, ये बस बेसिक फॉर्मूलेस का प्रैक्टिस लिया है, इसके थ्रू कैसे यूज़ करने ये भी बताया, बराबर। Okay, so very important, write it down.